नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम लेकर आ गए हैं आपके लिए डी से डी एस एस के तीसरे लेसन के जो क्वेश्चन होते हैं, यानी बोल्ट जोड़ रिवेट कनेक्शन के जो क्वेश्चन हैं उसको आज हम लेकर आपके लिए आ गए हैं। ठीक, चलिए तो मैं क्वेश्चन को,
रुको जरा, सबर करो।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।
पहला क्वेश्चन देखिए है, पहला क्वेश्चन है, जिसके एक सिरे पर हेड तथा दूसरे सिरे पर शंकु थ्रेड हो तो उसे क्या कहा जाता है। ठीक, तो उसे क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर होगा क्या होगा? बोल्ट कहा जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक, दूसरा नंबर है कि बोल्ट कितने प्रकार के होते हैं? तो बोल्ट तीन प्रकार के होते हैं, तीन, ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, काले बोल्ट के लिए उपज सामर्थ्य कितना उपयोग किया जाता है? ठीक, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ये 240 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है, बोल्ट को किन संरचनाओं किन संरचना में उपयोग किया जाता है? बोल्ट को किन संरचना में उपयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हल्के संरचना में उपयोग किया जाता है। ठीक, ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला है, फिट बोल्ट किस इस्पात के बने होते हैं? किस इस्पात से बने होते हैं? ठीक, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर मृदु इस्पात, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फील्ड संबंध के लिए बोल्टों में अधिकतम अनुज्ञेय प्रतिबलों को सहित यानी संहिता के अनुसार कितना कम किया जाता है? ठीक, कितना कम किया जाता है? दस परसेंट कम किया जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का right answer. Question number seven है, भार स्थानांतरण के अनुसार बोल्ट कितने प्रकार के होते हैं? ठीक, तो भार स्थानांतरण के अनुसार बोल्ट अपरूपण और घर्षण प्रकार, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा, ए और बी दोनों प्रकार के होते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है कि I S code देखिए आठ सौ दो हज़ार सात के अनुसार सोलह से चौबीस एम एम सामान्य व्यास के लिए बोल्ट का सकल व्यास कितने ज़्यादा लिया जाता है? ठीक, तो दो एम एम ज़्यादा लिया जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, जब बोल्ट का सामान्य व्यास ना दिया हो तब, ठीक, जब बोल्ट का सामान्य व्यास ना दिया हो तब तब हम क्या करते हैं, डी बराबर सिक्स पॉइंट, ठीक, डी बराबर क्या है सिक्स पॉइंट शून्य फाइव इंटू अंडर रूट क्या होगा, टी हो जाएगा। ठीक, ये होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन दिया है कि बोल्ट के लिए अधिकतम संपीड़न जोन के लिए कितना पिच लिया जाता है। ठीक, ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक, इसको समझ लीजिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, बोल्ट जोड़ की विफलता किन पर आधारित होती है? ठीक, किन किन पर आधारित होती है? तो ये जो विफलता होती है ऑप्शन डी हो जाएगा, ए और बी दोनों पर आधारित होती है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है, बोल्ट की अपरूपण सामर्थ्य सामान्य कर्तन क्षमता के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, दिया है बोल्ट के लिए जोड़ की दक्षता होती है। तो बोल्ट के लिए जोड़ की जो दक्षता होती है ऑप्शन ए होगा, यानी क्या होता है बोल्ट जोड़ का की सामर्थ्य बटे क्या ठोस प्लेट की सामर्थ्य इंटू हंड्रेड होता है। ठीक, इसी से निकाला जाता है। अगला है बोल्ट तनाव में सुरक्षा के लिए, ठीक, सुरक्षा के लिए क्या किया जाता है? तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है कि IS code आठ सौ दो हज़ार सात के अनुसार शुद्ध तनाव क्षेत्र किस पर विचार करता है? ठीक, तो ये धागे क्षेत्र पर होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? धागे क्षेत्र पर विचार करता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, एक पदार्थ के अनुसार कौन कौन से बोल्टों पर विचार किया जाता है? ठीक, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ए बी सी तीनों पर। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, बोल्ट में किस प्रकार की जोड़ का उपयोग किया जाता है? बोल्ट में किस प्रकार के जोड़ का उपयोग किया जाता है? ठीक, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर होगा ए और बी, यानी बट जोड़ और लैप जोड़ दोनों का किया जाता है। ठीक, ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, क्वेश्चन नंबर अठारह दिया है, तनाव में बोल्ट के लिए सामान्य तनाव सामर्थ्य पर विचार किया जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है मशीन संबंध, ठीक, मशीन संबंध के लिए बोल्टों में न्यूनतम किनारा दूरी लिया जाता है। ठीक, कितना लिया जाता है? तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी। ठीक दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम आपको हर लेसन के इसी तरीके की वीडियो कराते रहेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सभी आपको कराए जाएंगे। ठीक, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।